हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इक्कीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके क्वेश्चंस का उत्तर करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इनका मूल सवाल है गवर्नमेंट जॉब को लेकर। ये चाहते हैं कि इनका अल्टीमेट एम तो वैसे बिजनेस ही है, बट चाह रहे हैं कि अभी अर्ली एज में क्या गवर्नमेंट जॉब की प्राप्ति होगी और प्राप्ति होगी तो किस लेवल के जॉब की प्राप्ति होगी, साथ साथ कब के प्राप्ति के योग आ रहे। तो विस्तार पूर्वक जानकारी मिलेगी, निश्चिंत रहें। तो मैंने इनके हथेली का पिक पाउडर लगा के मंगाया क्योंकि बहुत सी रेखाएँ इससे क्लियर रूप से आती है समझ में। तो देखो गवर्नमेंट जॉब के विषय में तो मैंने बहुत सी वीडियो बना चुकी हूँ चुका हूँ। तो क्या है ना, कुछ बेसिक योगों के विषय में मैं चर्चा करता हूँ। अगर आपकी हथेली पे सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ अच्छी हो, देखो मैं ग्रहों पे बार बार जोड़ करता हूँ, इसका मूल मतलब क्या होता है ना कि ये आपका बेस है, आप बेस को छोड़ के कैसे चल सकते हो? नहीं चल सकते ना, उसको लेके आपको चलना पड़ेगा। तो देखो क्या है ना, इनकी सब सर्वप्रथम आप ग्रहों के स्ट्रेंथ को देखो, सारे ग्रह अच्छे हैं, बृहस्पति, सूर्य, चंद्रमा भी ठीक ठाक है, शुक्र, चंद्रमा, शुक्र और मंगल सारे ग्रह ठीक ठाक अवस्था में है। शुक्र मीडियम है, बाकी मंग चंद्रमा भी थोड़ी मीडियम है, बट बाकी ग्रह में उभार है, ठीक है। उसके बाद की क्या योग होती है, अगर आपकी फेट लाइन कंटिन्यू बेसिस पे साथ हो और आपकी फेट लाइन आगे बढ़ के अगर बृहस्पति की तरफ जाए या सैटर्न की तरफ जाए, लेकिन जिस आयु से आप गुजर रहे हो उस आयु में आपकी फेट लाइन सही होनी चाहिए, तो वो भी एक बहुत अच्छी स्थिति मानी जाती है। दूसरा चीज़ क्या होता है ना कि आपकी शन बुध की पोजिशन भी स्ट्रांग होनी चाहिए, साथ साथ सन लाइन जो आपकी डेडिकेशन कंसंट्रेशन लेवल को इंडिकेट करती है, ताकि आप मेहनत करो तो आपको सफलता मिले। तो साढ़े कुछ इनके हथेली पर नहीं थे मैं देख पा रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात है आपकी थंब, ये एक अच्छी थंब होना बहुत ही ज़रूरी है आपकी हथेली पर, ये आपकी पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी होगी। तो थंब इनका ठीक ठाक अवस्था में है, बढ़िया अवस्था में है। उसके बाद की ना सबसे मेन ग्रह जो मानता हूँ मैं वो जुपिटर को मानता हूँ, जो वैल्यू मान सम्मान सत्कार को प्रदान कराती है, तो वो भी अच्छे अमाउंट में होने ज़रूरी है। बुध की जो फिंगर है वो भी बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट है, वो आपके फर्स्ट फेलेंज के ऊपर आनी चाहिए। तो सारे नॉर्म्स ने इनकी हाथ, सारे नॉर्म्स को इनकी हथेली ने पूरा करा। तो इस विषय पे बोलना एकदम अनुचित नहीं है कि आपको जॉब की प्राप्ति हो सकती है। फिलहाल इनकी इक्कीस वर्ष की आयु तकरीबन इनकी देखो तो एक मैं दिखाऊँ तो तेईसवें साल में एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन बन के आगे निकल रही है। इस फेज में अगर इनकी आप भाग्य रेखा का काउंट करो ना तो वहाँ पर से भी स्मूथ रूप से दिख रही है, इस बीच में आ रही है, तो वो भी कहीं ना कहीं देखो अभी इनके तेईसवें साल के मैं बताऊँ तो यहाँ से भी ये भाग्य रेखा ठीक ठाक स्मूथ रूप में चल रही है, यहाँ से देखो तो क्या है ना भाग्य रेखा में स्मूथ है, साथ साथ इनकी प्रोग्रेस रेखा, तो ये दोनों अवस्थाएँ इंडिकेट करें कि जॉब हो सकता है। और इतनी अर्ली एज से इतनी बेहतरीन सूर्य लाइन डेवलप करते हुए यहाँ से आप देख लो एक्सटेंड कर रही है, तो ये बेसिकली आपके वैल्यू मान सम्मान सत्कार अर्ली एज में जॉब की प्राप्ति को इंडिकेट करता है। अगर आप मेहनत करोगे तो आपको जॉब की प्राप्ति होगी निसंदेह।
दूसरा था आगे व्यापार कर सकता हूँ, इनको इंटरेस्ट है काफ़ी। देखो इंटरेस्ट है, ये हथेली पर योग भी है, बुद्ध रेखा प्रबल रूप से बनते हुए नजर आ रही है यहाँ पर से भी आप देखो। तो ये कुछ बुद्ध रेखाएं ना आपके बिजनेस के प्रति इंटरेस्ट, साथ साथ अगर आपकी बुद्ध की फिंगर का झुकाव आपके सूर्य की तरफ हो गया तो वहाँ से भी व्यापार के प्रति इंटरेस्ट आता है। तो व्यापार के प्रति इंटरेस्ट का ये बहुत बड़ा रीज़न था, क्योंकि इन लोग की एक मानसिकता होती है, मैं बताता हूँ क्या। जीवन रेखा प्रबल अवस्था में माइंड रेखा बहुत सुगठित है, लेकिन क्या है थोड़ी सी अपर जा रही है, तो आप ओवर कॉन्फिडेंस का कभी शिकार मत बनना, इसमें आपको परेशानी आ सकती है। अति सभी जगह वर्जित है, हो सकता है कि आप फुल सेटिस्फाइड हो जाओ, नहीं ये तो मेरे से हो ही जाएगा, वही चीज़ आपकी अटक जाएंगी, तो वो मत करना, ये थोड़ी नेगेटिविटी है। बट माइंड रेखा में स्मूथनेस है ना, तो ये लोग कहीं ना कहीं हमेशा सोचते हैं, आइडियाज़ का खान रहता है, चूँकि बुद्ध क्षण में प्रधानता है, साथ साथ खड़ी लाइनें, तो क्या है ना इनमें आइडियाज़ रहते हैं, उसको इम्प्लीमेंट करना बस होता है। और बृहस्पति में प्रधानता है तो बेफजूल का कार्य भी नहीं करेंगे, लेकिन आइडियाज़ की कोई कमी नहीं होगी, अलग अलग से बिजनेस टेक्निक होंगे, बिजनेस की सोच आती होंगी, मतलब इन लोगों को कम समय में ज़्यादा ऊपर जाना है, कम समय में ज़्यादा पैसा कमाना है, सिंपल सा बात है। और बृहस्पति की प्रधानता हो जाए तो समझदारी तो रहती ही रहती है, इसमें तो कहीं कोई डाउट वाली बात है ही नहीं। चूँकि मैंने पाउडर लगा के इसलिए मंगाया, मैंने अर्लियर बताया कि इनकी पिक मैंने अर्लियर देखा था तो कुछ क्लियर नहीं दिख रही थी हमें। और क्या है ना, इनकी स्क्वायरस पाम आ रही, कंप्लीट स्क्वायरस, चौड़ाई ली हुई है हथेली ने, तो ऐसे लोग स्टार्टिंग फेज तो थोड़ा स्ट्रगल भरा रहता है। अगर भाग्य रेखा, सूर्य रेखा, जीवन रेखा की प्राप्ति हो जाए, जीवन रेखा में स्मूथनेस हो जाए, तो कहीं ना कहीं इंसान की जॉब की प्राप्ति हो जाती है अर्ली एज में, उस पर अगर बनती हुई ऑफसूट या प्रोग्रेस लाइन हो जाए तो। तो स्क्वायरस पाम है तो बेसिकली स्क्वायरस पाम वाले लोग मध्यम एज से सक्सेसफुल को बनते हैं, सक्सेस को प्राप्त करते हैं। उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊं तो व्यापार के लिए क्या योग आ रहे हैं, तो देखो सही है आपके लिए व्यापार भी सही है, क्योंकि आपकी जो बुद्ध की फिंगर है ना वो कंप्लीट दिखा रही है कि आपको आगे चल के चाहे जॉब कर लो या कुछ भी कर लो, आपको आगे चल के व्यापार ही करना है। और व्यापार की लाइन है तो आपको उसमें धकेलेगी ज़रूर, लेकिन समझदारी इस लेवल की है ना कि अपना बेस बनाना चाह रहे हैं, तो इसलिए ये जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, इनका होगा भी कि अगर ये प्रयास करेंगे, देखो मेहनत करना मत छोड़ना। तो ये था इनका क्वेश्चन। अब इनके एनालिसिस की तरफ चलता हूँ। देखो सर्वप्रथम थंब, तो ये थंब तो मुझे बहुत प्रभावित किया। पहला फैलेंस तो बहुत ही ज़्यादा बली, दूसरा क्या है ना, दूसरा भी ठीक है, इच्छा प्लस तर्क शक्ति दोनों बढ़िया, पहला बहुत बढ़िया। और एक सपोर्ट एक लाइनें हैं, तो ये लोग जॉब भी लेंगे ना अपने दम पर लेंगे, और ये कहीं ना कहीं मेहनत से पीछे नहीं भागते। इच्छा शक्ति तो बहुत प्रबल। उसके बाद देखो तो समझदारी, समझदार तो ये है, अगर ये अपने मन में कुछ सोचे हैं और ये लोग अच्छा ही सोचते हैं बेसिकली, वो समझदारी से ही चलते हैं। समझदारी के लोग इतनी अच्छी बढ़ने के बाद अच्छे डिसीजन मेकर भी हैं। और साथ साथ देखो सूर्य के फिंगर छोटी है, सॉरी बृहस्पति के फिंगर छोटी है, बृहस्पति माउंट में प्रधानता है, तो इसमें क्या जजमेंट आ गया, सूर्य फिंगर बहुत बड़ी है इनकी, तो हिम्मत बहुत ज़्यादा। और बृहस्पति फिंगर छोटी रहने के बाद ना कोई खराबी नहीं है इससे, इससे कोई भी खराबी नहीं है। सूर्य की प्रधानता ज़्यादा अच्छी है, ये इंडिकेट कर रही है। माउंट में प्रबलता है, बृहस्पति फिंगर थोड़ी छोटी है, बड़े बड़े सक्सेसफुल के हाथ पे देखा गया ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, पिक निकाल के देख लो कि उनके बृहस्पति की फिंगर छोटी रह जाती है सूर्य से, तो इनकी क्या है ना हिम्मत अलग ही लेवल का होता है।
सैटर्न सूर्य में अटैचमेंट है, कैलकुलेटिव तरीके से चलेंगे, कैलकुलेशंस वाइज अच्छे होंगे, साथ साथ बुध की प्रधानता है, बुध फिंगर अच्छा है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज कोई जवाब नहीं। बृहस्पति अच्छा खासा उभार लिए हुए, बृहस्पति पे बढ़ने वाले कुछ योग, ये वाले योग कुछ डेवलप करते हुए नजर आ रहे हैं हमें। तो ये वाले अगर योग बनते हैं यहाँ से भी देखो तो ये कहीं ना अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति बत्तीसवें वर्ष में अपना घर, छत्तीसवें वर्ष में जॉब की प्राप्ति हो सकती है अथॉरिटी पोस्ट। गुरुवर्य का फॉर्मेशन, धार्मिक आस्था रहेगी, सेवी भावना रहेगा, सेवा करने के प्रति अग्रसर रहेंगे, लोगों की मदद करने के प्रति। यहाँ से दबाव है तो बेसिकली इंसान मेहनती होता है, लेकिन उभारने पर थोड़ा वेट गेन कर सकता है, तो उस पर नियंत्रण अगर हो रहा है तो करो, एक्सरसाइज करो, वो ठीक हो जाएगा, अगर हो रहा है नहीं तो कोई बात नहीं। फिर देखो इनके हथेली पर शनि बुध की पोर्शन, ये बहुत ही अच्छी अमाउंट में समझदारी रहेगी, और चूँकि बुध फिंगर में भी प्रधानता है तो ऐसे लोग अच्छा ही करते हैं। इनकी सबसे बड़ी बात क्या होती है, लापरवाह नहीं होते। उसके बाद क्या है, सीधी सी लाइन बन रही है तो मिलनसार स्वभाव की, अच्छा मिलना जुलना इनको पसंद होगा, दोस्तें इनके बनते हैं ईजी वे में। फिर देखो इनके तरीके पर मैं दिखाऊं तो सैटर्न पर बढ़ने वाली कुछ इंडिकेशंस, तो जीवन का लास्ट पीरियड भी उत्तम रूप से दिख पा रहा है, ये तो कंफर्म वाली ही बात आ जाती है। अगर ले रेखाएं बन गई तो जीवन का लास्ट पीरियड तो अच्छा ही जाना है। पैतृक संपत्ति की तरफ से लाइन है, सीधी लाइन है, एक अधिकारी पोस्ट को इंडिकेट करे, साथ साथ एक बनता हुआ स्क्वायर, और ये कंप्लीट क्लियर रूप से बनता है तो मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग डेवलप करेगा। दो तीन लाइनें हैं तो ये कम्युनिकेशन वाइज और पैसे मैनेज करने में काफ़ी प्रबल बना रही है। फिर एक देखो एक लाइन जो है ना यहाँ से ये निकलती हुई, ये वाली आपके स्ट्रेस की लाइन है। स्ट्रेस क्या दे गई है, कुछ 25 से 30 वर्षों के बीच में संभल से के रहने की आवश्यकता, कोई ऐसे मित्र दोस्त संगी हो सकते हैं जो आपको परेशान करें और जो आपको धोखा दें। फिर देखो इनके हथेली पर मैं दिखाऊं तो कंप्लीट मंग चंद्रमा बहुत स्ट्रांग है इनका, अच्छी इंसानियत रहती है, खाने पीने के शौकीन होते हैं, पर्सनालिटी वाइज अच्छे होते हैं, खड़ी लाइन है तो विदेश यात्रा रहेंगी और चंद्र को सपोर्ट करने वाली लाइन है। बट यहाँ से थोड़ा सा दबाव है ना, तो इंसान का इमेजनरी लाइफ ज़्यादा प्रबल होता है इनके रियल लाइफ से। बट पानी से बनी हुई चीज़ें साथ साथ चंद्र से रिलेटेड कार्य, लोगों से जुड़ा हुआ कार्य करे तो अति उत्तम रहेगा। फिर देखो इनके हथेली पर शुक्र, शुक्र इनका मीडियम है, मीडियम नहीं है बेसिकली इन्होंने ऐसे दिया है ना तो ये शुक्र अच्छा ही है, लेकिन इसको बहुत ज़्यादा उभार तो नहीं कहूँगा मैं, मीडियम में ठीक है। ऐसे लोग कंसंट्रेट करते हैं अपने ऊपर, ज़्यादा फालतू का दिमाग नहीं लगाते। होता है ना जब आपका शुक्र बहुत प्रबल हो जाए ना तो इसमें क्या होता है, इंसान पैसे यूजलेस की तरह खर्च करता है, शौक हनुमान उनके बहुत ज़्यादा होते हैं, उनमें इनके पैसे अच्छे खासे खर्च होते हैं, बट इनकी अतिरिक्त पैसा नहीं है, सीमित इंसान है। और सबसे बड़ी बात है कुछ हल्की फुल्की स्ट्रेस की लाइनें विशेष है नहीं, लग्जरी की एक दो लाइनें हैं तो कि लग्जरी का प्रॉपर सुख मिलना है। साथ साथ मंगल रेखा तो बहुत प्रभावित कर दी इनकी मुझे, बहुत ही ज़्यादा। ये मंगल रेखा इनको सबसे बड़ी बात है, इनको एनर्जी साथ साथ इनको जीवन में वृद्धि प्रदान कर रही है, दीर्घायु बना रही है और जीवन के कष्ट से लड़ने के लिए बहुत प्रबल लाइनें होती हैं। फिर देखो कुछ दो योग बन रहे हैं इनके, दोनों मंगल ठीक ठाक अवस्था में एनर्जी वाइज अच्छे रहेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिजिकल एबिलिटी अच्छी रहेगी। जीवन रेखा बहुत प्रबल और जीवन रेखा में बनता हुआ यहाँ पर से एक फिश का इंडिकेशन, तो ये बेसिकली आपकी दीर्घायु सेंस को ला रहा है, दीर्घायु है अपनी संदेह। तेईसवें वर्ष में एक बहुत ही बड़ी प्रोग्रेस है, तेईसवें चौबीसवें के अराउंड, तेईसवें मूलता हो जानी चाहिए। फिर जीवन रेखा इसमें तो एक कट है तकरीबन, अगर इसको आप अगर इंडिकेट करो तो ये आ रही है इनके अट्ठाईसवें वर्ष की, उनतीसवें वर्ष की आ रही है। देखो यहाँ प्रोग्रेस लाइन यहाँ से निकला है, तो उस प्रोग्रेस लाइन को गलत मत समझना, ये यहाँ से आ गया। ये तकरीबन इनकी आ रही है तीसवें अट्ठाईस में मान के चल लो, हाँ अट्ठाईसवें वर्ष की आ रही है। फिर इनकी जीवन रेखा स्मूथ है। फिर देखो तो एक इकतीसवें साल में एक अच्छी प्रोग्रेस लाइन है। फिर अगर अगर आप देखो तो फिर इनके तीन साल के बाद तकरीबन चौबीस चौंतीसवें में है। फिर आगे भी इनकी जीवन रेखा बढ़ रही है अच्छे अमाउंट में, यहाँ पर से एक ट्रायंगल नुमा करती है, तो आगे चल के कुछ अच्छा बना सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। मंगल की प्रधानता है, अच्छे घर से होंगे, ज़मीन जायदाद लग्जरी का सुख इनको मिलना है, चूँकि शुक्र पे एक लग्जरी की लाइनें बन रही हैं। माइंड रेखा परबल है, माइंड में तो कोई दिक्कत नहीं, कोई दबाव नहीं है। स्टार्टिंग फेज में थोड़ा था, तकरीबन इनका एज अगर मैं इंडिकेट करूँ ना तो सोलह से लेकर इनकी उन्नीस वर्ष तक में, उसके बाद तो ठीक है, इनकी माइंड रेखा बहुत ही क्लियर रूप से आगे चल रही है। बहुत बड़ी होने के बाद ना थोड़े से इंसान ओवर कॉन्फिडेंस हो सकते हैं, तो उसको ना आने दे, बाद बाकी ठीक है। फिर देखो इनके तले पर हार्ट लाइन, हार्ट लाइन बहुत बढ़िया है और दिल के काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग, ये तो स्ट्रांग रहते हैं दिल के। बैलेंसिंग डिस्टेंस बहुत अच्छा, बैलेंस पर्सनालिटी, कुछ समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैच्योरिटी लेवल अर्ली एज में इनको प्राप्त हो जाता है। फिर विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले होते हैं निसंदेह। फिर देखो इनके तले पर लक लाइन, तो बचपन से लक लाइन चला है तो लक का तो भाग्य का साथ है ही, जो चाहेंगे वो तो मिलना ही है। लक लाइन तो अच्छे खासे अमाउंट में आगे भी बढ़ रही है, जीवन का लास्ट तक है, तो ये अच्छी अवस्था होती है। बट थोड़ी सी ना टेढ़ी लक लाइन अगर आपकी हो जाए, देखो लक लाइन अगर सीधी रहे तो वो बेस्ट है, अगर ये थोड़ी टेढ़ी हो जाए ना, यहाँ से जैसे आपने देखा हल्का कर्व लेके आगे बढ़ रही है, तो इस फेज़ में तकरीबन इनके मान के चल लो आप, ये आपके अट्ठाईस से चौ अट्ठाईस से तीस वर्षों के बीच में इस फेज़ में हो सकता है कि जितना भाग्य का साथ मिलना चाहिए ना वो नहीं मिले। अब देखो टेढ़ा क्या होता है ना कि अब कान को आप सीधा पकड़ो या घुमा के पकड़ो, पकड़ तो कान ही रहे हो, पैसे आएंगे ज़रूर, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि थोड़ा घूम के आते हैं, मतलब थोड़ा सा आपको हो सकता है कि आपको थोड़ा परेशान करे, तो आपको ऐसा फील होने लगे आएंगे कि नहीं आएंगे, उसके बाद पैसे आएंगे, ऐसे वाली बात हो जाती है। फिर इनकी लाइफ लाइन तैंतीस तीसवें बाद से तो एकदम स्मूथ है, वहाँ से एक प्रॉपर्टी के योग भी डेवलप कर रहे हैं, इवन दो दो, और यहाँ पर से भी एक बनते हुए नजर आए, तो प्रॉपर्टी तो आप बनाओगे, ये तो तय वाली बात है। और जॉब भी आपका होगा, लेकिन क्या है ना अभी मेहनत कर लो फिर बाद में पछताना ना पड़े। जॉब भी होगा, लेकिन अगर मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, स्किप करोगे तो फिर आपके साथ दौड़ने वाले की संख्या बहुत है, आपके ऐसे ऐसे भाग्य वालों की संख्या भी बहुत हो सकती है। तो अभी मेहनत कर लो, एज है, समय है और चांस मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात है प्रोग्रेस लाइन, तो ये आपको प्राप्ति करा देगी अच्छे पद की। मनी ट्रायंगल प्रॉपर है तो पैसे जमा करने में पैसे आएंगे भी। अब मनी ट्रायंगल है, प्रोग्रेस लाइन है, तो चीख चीख के इंडिकेट कर ही नहीं है, सन लाइन है कि ऐसे लोगों का जॉब नहीं होगा तो किसका होगा, तो जॉब तो होने के चांसेस हैं ही, बस आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। तो मनी ट्रायंगल होगा इंसान पैसे जमा कर पाता है, बचाता है और ज़्यादा बेफजूल के खर्च नहीं करता। धन भंडार भी प्रॉपर अवस्था में मैं देख पा रहा हूँ, तो यहाँ से भी लोग पैसे बचाते हैं बहुत ही अच्छे अमाउंट में। और उसके बाद अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ से भी कुछ सन लाइन डेवलप करते हुए नजर आ रही है। तो ये अगर प्रॉपर डेवलप करती नहीं भी कर रही है तो ये भी बहुत बड़ी है, जिस एज में आप ना उस हिसाब से ये बहुत ज़्यादा बड़ी है। और यहाँ पर से कंप्लीट स्क्वायर का फॉर्मेशन है, तो प्रॉपर्टी तो चालीस वर्षों के बाद भी बनाओगे, इवन तीसरे वर्ष से, से स्टार्ट हो चुके हैं प्रॉपर्टी के, यहाँ पर से भी एक स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन है, यहाँ भी देख लो। तो तीसवें बत्तीसवें वर्ष में कोई ना कोई इनका घर होना चाहिए।
तो ये था इनका दिल्ली का विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।